आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कैनन कंपनी के Pixma G3000 printer के बारे में। सबसे पहले फंक्शनैलिटी की बात करें तो ये एक ऑल इन वन प्रिंटर है, यानी इससे आप प्रिंट, स्कैन और कॉपी कर सकते हैं। प्रिंटर टाइप की बात करें तो इसमें इंक को आसानी से रिफिल करने के लिए इंक टैंक दिया गया है, यानी ये एक ink tank printer है। अब बात करते हैं स्कैनर की, तो इस प्रिंटर में आपको फ्लैट बेड स्कैनर मिलता है, यानी कि डॉक्यूमेंट को फ्लैट ग्लास सरफेस पर रखकर स्कैन करना पड़ता है। इस प्रिंटर में आउटपुट की बात करें तो ये आपको कलर और ब्लैक एंड वाइट दोनों प्रकार के आउटपुट देता है। अब चर्चा करते हैं कि इस प्रिंटर में आपको डुप्लेक्स प्रिंटिंग का फीचर दिया गया है या नहीं। तो पहले ये समझ लेते हैं कि डुप्लेक्स प्रिंटिंग क्या होता है। देखिए, अगर आपको किसी पेज के ऊपर और नीचे वाले भाग में प्रिंट करना हो तो आपको एक तरफ प्रिंट करने के बाद खुद अपने हाथों से उस पेज को मोड़कर प्रिंटर में रखना पड़ता है, फिर वो प्रिंटर उस पेज के दूसरी तरफ प्रिंट करता है। लेकिन डुप्लेक्स प्रिंटर इस काम को खुद ऑटोमेटिक कर देता है, यानी टू साइड प्रिंटिंग के लिए आपको बस एक क्लिक करना होता है और वो प्रिंटर खुद ही एक साइड प्रिंट करने के बाद पेज को फिर से प्रिंटर में ले जाकर दूसरी साइड भी प्रिंट कर देता है। तो हमारा जो ये प्रिंटर है ये एक डुप्लेक्स प्रिंटर नहीं है। अगर आप किसी डुप्लेक्स प्रिंटर को ही बाय करना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में एक ऑप्शनल लिंक देने की कोशिश करूँगा, वहाँ से आप प्रिंटर्स को चेक कर लीजिएगा। प्रिंटर डिस्प्ले की बात करते हैं तो इस प्रिंटर में आपको कोई डिस्प्ले नहीं मिलता है। प्रिंटर की कनेक्टिविटी की बात करें तो कंपनी क्लेम करती है कि इस प्रिंटर को आप यूएसबी, वाईफाई और मोबाइल ऐप्स के ज़रिए कनेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। पेपर इनपुट की बात करें तो इस प्रिंटर में 100 पेजेस आप इनपुट कर सकते हैं और पेपर आउटपुट की बात करें तो इस प्रिंटर की आउटपुट कैपेसिटी है 50 पेजेस। अब बात करते हैं पेज साइज Support की, तो ये प्रिंटर काफ़ी सारे पेज साइज़ को Support करता है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। प्रिंट स्पीड की बात करें तो ये प्रिंटर एक मिनट में 8.8 इमेजेस सिंगल कलर वाली प्रिंट कर सकता है और एक मिनट में 5 कलर इमेजेस को प्रिंट कर सकता है। अब बात करते हैं सबसे इम्पोर्टेंट फैक्टर जो कि है कॉस्ट पर पेज के बारे में। तो कंपनी क्लेम करती है कि आपको एक ब्लैक एंड वाइट प्रिंट करने में 10 पैसे का खर्चा आएगा और एक कलर पेज को प्रिंट करने में 35 पैसे का खर्चा आएगा। अब बात करते हैं इंक बॉटल के बारे में, तो इसमें आपकी कैनन जी आई सेवन नाइन्टी की 4 कलर बॉटल्स लगती हैं, जो कि cyan, magenta, yellow, pigment, black colour की आती हैं। पेज यील्ड की बात करें, यानी कि जो इस प्रिंटर का इंक टैंक है उसको रिफिल करने के बाद आप कितने पेजेस निकाल पाएंगे, तो कंपनी क्लेम करती है कि इन इंक बॉटल्स से आप लगभग 6000 पेजेस तक का पेज यील्ड ले सकते हैं। याद रखिए, ये जो कैलकुलेशन है ये आईएसओ स्टैंडर्ड के आधार पर कैलकुलेट किया जाता है, यानी कि आईएसओ स्टैंडर्ड के एक सैंपल पेपर का यूज़ करके इन प्रिंटर्स के ऊपर टेस्ट किया जाता है और, और इन नंबर्स को दिया जाता है।
वेट की बात करें तो ये प्रिंटर लगभग 5.8 केजी के आसपास का है। वारंटी की बात करें तो इस प्रिंटर के अंदर आपको एक साल की ऑन साइट टाइप वारंटी मिलती है या फिर आपको 15,000 प्रिंट्स तक की वारंटी मिलती है। यानी अगर 15,000 पेजेस एक साल के अंदर ही प्रिंट हो गए तो आपकी वारंटी ख़त्म हो जाएगी, या फिर अगर एक साल गुजर गया तो आपकी वारंटी ख़त्म हो जाएगी। आप कंपनी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर वारंटी की जानकारी और डिटेल में पढ़ सकते हैं। प्राइस की बात करें तो ये जो प्रिंटर है लगभग पंद्रह हज़ार रुपये के आसपास का रहता है, कम ज़्यादा होता रहता है। इसलिए इस प्रिंटर की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दे दी गई है, आप वहां जाकर इसका लेटेस्ट प्राइस चेक कर सकते हैं और ख़रीदना चाहें तो ख़रीद भी सकते हैं। आप देख रहे हैं BestWale, यहाँ मिलता है आपको शानदार कंपैरिजन, बेहतरीन रिव्यू। ऐसी वीडियोस को पाते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। आपने हमें इतना वक्त दिया, इसके लिए थैंक यू.